एक ऐसा ठग जो सिर्फ हिंदुस्तान में ही नहीं, सिर्फ भारत में ही नहीं, बल्कि पूरी दुनिया में अपनी ठगी को लेकर जाना जाता था।
नटवरलाल के बारे में आप ये तो सुना होगा कि उसने ताजमहल बेच दिया था, उसने लाल किला बेच दिया था, उसने राष्ट्रपति भवन, संसद भवन तक को नहीं छोड़ा था, उनको भी बेच दिया था। ठगी होती है वो पुख्ता दिखाने के लिए, देखिए उसने मोहर बनवाई होगी, उसने स्टाम्प पेपर लगाए होंगे, उसने वो जाली साइन किए गए होंगे। ठग अकेला ऑपरेट करे ऐसा बहुत कठिन होता है, ठगों के साथ लोग होते हैं, स्टाफ होता है।
नमस्कार, मेरा नाम है मृत्युंजय त्रिवेदी और आप देख रहे हैं अमर उजाला। आज हम आपके साथ मौजूद हैं अपराध लोक का चौथा एपिसोड लेकर, और ये एपिसोड आपके लिए बेहद खास है। खास इसलिए है क्योंकि इस एपिसोड में एक ऐसी कहानी, एक ऐसी सच्ची घटना हम आपको बताने जा रहे हैं जिसे जानकर आप चौंक जाएंगे। एक ऐसा व्यक्ति, एक ऐसा ठग जिसने आठ राज्यों में चोरी की, सौ से ज़्यादा मामले उसके ऊपर दर्ज थे। एक ऐसा ठग जिसने लाल किला और, और ताजमहल को तक बेच दिया। एक ऐसा ठग जिसके पीछे पूरे देश की पुलिस पड़ी हुई थी। एक ऐसा ठग जो सिर्फ हिंदुस्तान में ही नहीं, सिर्फ भारत में ही नहीं, बल्कि पूरी दुनिया में अपनी ठगी को लेकर जाना जाता था, अपनी ठगी को लेकर फेमस था। एक ऐसा ठग जो कम से कम आठ बार जेल से फरार हुआ। एक ऐसा ठग जिसके नाम पर मूवी भी बनी है। इन सभी सवालों का, ठग कैसा था, कौन था, कहाँ का रहने वाला था, कैसे पकड़ा गया, कैसे पुलिस के हत्थे चढ़ा, इन सब सवालों के जवाब के लिए हमारे साथ रोज़ की तरह मौजूद हैं वरुण कुमार जी। आइए उनसे जानते हैं कि ये कहाँ का मामला है, इस ठग का नाम क्या था, कौन था। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका। क्या मामला है, ये ठग था कौन, कहाँ का था, नाम क्या है?
बिल्कुल, देखिए बहुत सस्पेंस नहीं बनाते। आज हम अपने दर्शकों को कहानी सुनाने वाले हैं, किस्सा सुनाने वाले हैं नटवरलाल का। और नटवरलाल का नाम आपने सुना तो होगा, लेकिन नटवरलाल के बारे में आज हम जो आपको बताने वाले हैं वो बातें शायद आपको पहले पता नहीं होंगी। नटवरलाल के बारे में आप ये तो सुना होगा कि उसने ताजमहल बेच दिया था, उसने लाल किला बेच दिया था, उसने राष्ट्रपति भवन, संसद भवन तक को नहीं छोड़ा था, उनको भी बेच दिया था। अब ठग लिया लोगों को, ये कहना गलत है कि बेच दिया था, बेचने का नाटक करके ठग लिया था। कल हम लोगों ने बात की थी इससे पिछले एपिसोड में, एपिसोड नंबर तीन में हमने ठग बहराम की बात की थी। वो एपिसोड शायद आपने देखा हो, नहीं देखा हो तो उसे भी ज़रूर देख लीजिएगा। उसमें हमने ठग बहराम के बारे में बताया था। ठगी एक विधा है, एक कला है, ऐसा ठग मानते हैं।
चोरी एक अलग चीज़ है। मैंने कल इस बात को बताया था कि चोरी का अर्थ ये होता है कि आप किसी के घर में घुसे, आप किसी की दुकान में घुसे, आपने सबसे नज़रें बचा के उसका कोई सामान उठा लिया, आप वहाँ से चले गए, या वो अपने घर पे नहीं था, दुकान पे नहीं था, आप अंदर आए, आपने सामान लिया, आप चले गए, ये चोरी है।
किसी की गैर मौजूदगी।
हाँ, एक चीज़ होती है जिसको हम लूट कहते हैं। आपने उसे हथियार दिखाया और आपने उसका सामान लूट लिया। एक होती है डकैती, आप आ, को बंधक बनाया गया, आपसे वो सामान बलपूर्वक छीन लिया गया। उसी तरह एक चीज़ होती है जिसको हम कहते हैं ठगी। ठगी में ठग जो है वो आपके दिमाग के साथ खेलता है। ठग आपको ये भरोसा दिलाता है कि मैं तो आपकी तरफ हूँ और आपको चूना लगा देता है। और आप जब तक समझ पाते हैं तब तक बहुत देर हो चुकी है होती है, तब तक आप उसका शिकार बन चुके होते हैं, आप अपना पैसा लुटा चुके होते हैं। दिल्ली में बहुत अक्सर आपने देखा होगा, होता क्या है कि आप कहीं खड़े हैं, कुछ लोग आएंगे अचानक से आपके पास और बताएंगे आईफोन लेना है भैया, भैया आईफोन लेना है, भैया घड़ी लेनी है, ये आईपैड लेना है, आईपॉड लेना है।
हम्म।
तो ऐसे तमाम लोग धीरे धीरे आपके पास आते हैं, आपको आ, हाँ, और फिर उन्हीं के गिरोह के कुछ लोग आसपास आपके इकट्ठा हो जाते हैं और वो कहते हैं अच्छा लाओ दिखाओ, लाओ मुझे दे दो।
सस्ते में चीज़ें देने के लिए।
उनमें से आपकी आंखों के सामने एक दो लोग वो चीज़ खरीदने का नाटक करते हैं और वो कहते हैं अरे भाई साहब मैंने तो ले लिया, ले लो यार आप भी ले लो, बहुत अच्छी चीज़ है, बहुत सस्ते में मिल गई, एक नंबर चीज़ लग रही है।
खरीदने नाटक करने लगते।
आप भी उनके झांसे में आ जाते हैं और वो दिखाते हैं आपको, जो चीज़ आपको दिखाई जाती है कई बार वो चीज़ आपको देते ही नहीं है, कोई दूसरी झूठी खराब ऐसी चीज़ आपको दे जाते हैं आपको ठगने के लिए, जो आप अंदाज़ा नहीं लगा रहे होते। और जब तक आप पैसे निकाल के उसको देते हैं, वो चीज़ आपको देता है, वो सारे लोग तुरंत इधर से उधर गायब हो जाते हैं और आप हैरान हो जाते हैं, अरे मेरे साथ ये क्या हुआ।
वही जैसा अक्सर खबरें आती थी, कुछ पार्सल लिया उसमें ईंट निकल आई मोबाइल की जगह पे, ये सब ठगी में आता है।
तो ये एक विधा है, इसको ठगी कहते हैं। और इस ठगी का जो बेताज बादशाह जिसकी आज हम बात करने वाले हैं उसका नाम है नटवरलाल।
नटवरलाल।
पे आ, कुछ मूवीज़ भी बनी हैं, कुछ धारावाहिक भी बने हैं, किताबें भी लिखी गई हैं। तो नटवरलाल कौन था वो हम आपको बताएंगे, नटवरलाल ने क्या किया हम वो आपको बताएंगे, नटवरलाल पकड़ा गया कि नहीं पकड़ा गया, उसकी मौत कैसे हुई, उसने मौत को भी कैसे चकमा दे दिया, ये तमाम जो किस्से हैं आज इस पॉडकास्ट के ज़रिए हम आप लोगों को बताने वाले हैं।
ठीक है सर, पहला सवाल ये, नटवरलाल ठग कैसे बना?
ठीक है, तो जब हम बात नटवरलाल की करते हैं तो बिहार के सिवान का रहने वाला था नटवरलाल, और उसका नाम नटवरलाल नहीं था, उसका नाम था मिथिले मिथिलेश कुमार श्रीवास्तव। सिवान में एक गांव है बंगरा गांव, और 1912 वो साल था जहां मिथिलेश जब जहां पैदा हुआ। और मिथिलेश अपने गांव में एक ठीक ठाक पढ़ने वाला लड़का माना जाता था और मिथिलेश जो है वहाँ एक ज़मींदार थे, रघुनाथ प्रसाद उनका नाम था, तो ये उनका बड़ा बेटा था और पढ़ाई लिखाई में ठीक ठाक था ये। और ऐसा कहते हैं कि ये मैट्रिक में फ़ेल हो गया।
अच्छा, मैट्रिक मतलब आठवीं कक्षा।
और हाँ जी, वहाँ ये फेल हो गया और उसके बाद ये कोलकाता भाग गया। एक कहानी और है, भागने से पहले की कहानी है ये। आ, कहानी ये है कि मिथिलेश को एक पड़ोसी ने बैंक ड्राफ्ट दिया और कहा कि इसे जाके बैंक में जमा करा दो। मिथिलेश वहाँ पहुँचा और उसने जब ड्राफ्ट जमा कराया तो उसने पड़ोसी के साइन कॉपी कर लिए और मिथिलेश ने वहाँ से पैसे निकाल लिए।
अच्छा।
ये दिखाया कि मैं ही वो हूँ और वहाँ से पैसे निकाल लिए। और पड़ोसी को जब तक इस बात की भनक लगी, दो तीन बार मिथिलेश ने ऐसा कर लिया, तब तक उसके अकाउंट से एक हज़ार रुपये उसने निकाल लिए। अब सोचिए, हम बात कर रहे हैं उन्नीस सौ बारह में ये पैदा हुआ, आप मानिए कि पंद्रह साल बाद 1930 के आसपास की हम बात कर रहे हैं, तो हज़ार रुपये एक बहुत बड़ी रकम होती थी उस ज़माने में। तो मिथिलेश ने पहली जो ठगी है वो अपने पड़ोसी के साथ अंजाम दी। अब इसके बाद जब वो फेल हो गया, पिताजी ने पीट वीट दिया, उसके बाद वो भाग गया। तो बिहार के जो प्रवासी, जो बिहार से पलायन होता था जब, तो वो जाते थे कोलकाता, वो बंगाल साइड चले जाते थे। आजकल हम देखते हैं कि जो जो प्रवासी आते हैं वो दिल्ली की तरफ उनका मूवमेंट होता है, लेकिन उस ज़माने में बंगाल एक बहुत धनी और एक बहुत बड़ा स्टेट होता था और जो बिहार के लोग थे वो बंगाल जाना अपेक्षाकृत ज़्यादा पसंद करते थे।
ज़्यादातर।
तो बंगाल चला गया वो, कोलकाता में चला गया। कोलकाता में रह के वो पढ़ाई लिखाई अपना करने लगा। कहते तो ये हैं कि मिथिलेश जो है वहाँ बैंक मतलब ढिबरी की रोशनी में पढ़ता था, स्ट्रीट लैंप के नीचे पढ़ता था। और फिर कहानी कुछ इस तरीके की है कि वहाँ एक सेठ थे केशव राम, इन्होंने अपने बेटे को पढ़ाने के लिए मिथिलेश की मदद ली। कहा कि भाई तुम मेरे बेटे को पढ़ा दिया करो ट्यूशन, और बदले में मैं तुम्हें एक्स अमाउंट जो भी है पैसा मैं दूंगा। अब यहाँ मिथिलेश को करनी थी अपनी ग्रेजुएशन। मिथिलेश ने सेठ से कुछ पैसे मांगे, कहा कि सेठ साहब मेरे को कुछ पैसे दे दो, मैं अपनी ग्रेजुएशन करना चाहता हूँ। पर सेठ ने मना कर दिया। अब ये बात मिथिलेश को लग गई बुरी। तो मिथिलेश ने काम क्या किया कि उसने कहा कि अच्छा सेठ साहब, एक रुई की गांठ मुझे खरीदनी है।
और इससे आपको इतना मुनाफा होगा, आप मुझे थोड़े से पैसे दे दो। ये रुई का लॉट, गांठ का मतलब लॉट, बहुत मतलब बहुत भारी तादाद में रुई।
हाँ लॉट।
आज की तरह, हाँ, आज की तरह क्या है कि रुई का आज तो हम लोग बहुत कम इस्तेमाल देखते हैं, लेकिन उन दिनों रुई का बहुत बड़े पैमाने पे इस्तेमाल होता था।
थोक में खरीदनी है मतलब।
तो रजाइयाँ भी बनती थी, गद्दे भी बनते थे, और भी तमाम चीज़ें रुई का इस्तेमाल से बनता था।
तकिया वगैरह सब भरे जाते थे हाँ।
हाँ, तो उसने रुई खरीदने के लिए सेठ से पैसे लिए साढ़े चार लाख रुपए, और ऐसा कहते हैं कि वो पैसा उसने ठग लिया, वो वहाँ से फरार हो गया, भाग गया।
साढ़े चार लाख।
हाँ, तो
तो ये बात भी 1940 के आसपास
बिल्कुल बिल्कुल। तो ये करीब दूसरा ऐसा मामला था जब मिथिलेश ने कोई ठगी की।
ठगी की है।
इसके बाद उस उसका फिर ये फ्रिक्वेंट हो गया, उसको आदत हो गई, उसे लगा कि मैं शायद इसी काम के लिए बना हूँ और अब मुझे ठगी ही करनी चाहिए, यही रास्ता है।
करनी यही रास्ता है मतलब उसका। ठीक है। इसके बाद सर कोलकाता के बाद का क्या सीन था? सर अ, अपने पड़ोसी के अलावा भी नटवरलाल ने किसी दूसरे के साइन कॉपी किए?
हाँ बिल्कुल। देखिए, एक कहानी है, एक किस्सा है। ऐसा कहते हैं कि नटवर लाल का जो गांव था वो था, जैसा मैंने बताया, सीवान ज़िले का बंगरा गांव। तो पड़ोसी गांव में एक बार डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो उस वक्त के राष्ट्रपति थे, वो आए हुए थे। तो नटवर लाल यानी कि मिथिलेश को मौका मिला डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद से मिलने का, और उसने क्या काम किया, जैसे मैंने आपको बताया था कि उसने साइन कॉपी किए थे अपने पड़ोसी के, तो यहाँ वो राष्ट्रपति के सामने उनका हूबहू हस्ताक्षर किए।
अच्छा।
हाँ बिल्कुल कॉपी उनके हस्ताक्षर किए, और इस दौरान उन्होंने ये कहा राष्ट्रपति से कि सर, यदि आप एक बार कहें तो भारत के ऊपर जितना भी कर्ज है विदेशियों का, ये तो मैं पूरा चुका ही दूंगा, और मैं जितने भी ये विदेशी हैं, मैं इनके ऊपर नया कर्ज भारत का इनके ऊपर मैं दिखा दूंगा, अगर आप मुझे मौका दें।
हम्म।
तो उन्होंने कहा कि नहीं भाई, तुम ऐसा मत करो, और तुम प्रतिभावान लगते हो, भारत के युवा हो, और अपना जो ये एनर्जी है, अपनी जो ऊर्जा है, इसको अच्छे कामों में लगाओ, और तुम अगर कहोगे तो मैं तुम्हारी नौकरी लगवा देता हूँ कहीं।
अच्छा।
हाँ, लेकिन उसके दिमाग में तो कुछ और ही चल रहा था।
खुरापाती दिमाग था।
हाँ, उसने माना नहीं वो प्रस्ताव, और बाद में राष्ट्रपति के फर्जी हस्ताक्षर करके उसने देश का राष्ट्रपति भवन बेच दिया था, किसी विदेशी को ठग लिया था।
हम्म। क्या बात। हम्म।
मतलब बहुत सारे, आपने देखा होगा बंटी बबली में इसे बहुत अच्छे से दिखाया गया है कि विदेशी लोग भारत आते थे, ताजमहल देखते थे, राष्ट्रपति भवन देखते थे, संसद भवन देखते थे, लाल किला देखते थे और बहुत हैरान हो जाते थे।
हम्म हम्म, हम्म, जी। हम्म।
उन्हें लगता था यार ये तो बहुत ही ज़्यादा दिव्य और भव्य भवन है और अगर ये हमें मिल जाए तो कितनी अच्छी बात हो। तो वो भांपता था ऐसे लोगों को कि कौन ऐसे लोग हैं जो इसको खरीदने की इच्छा रख सकते हैं, कौन ऐसे लोग हैं जो इसकी कीमत चुका सकते हैं।
बस साइकोलॉजी से भी खेलता था।
हाँ, ठगों का ये काम ही है।
हाँ।
उसके बाद वो उनसे संपर्क करता था। उसे ठगों की, मैंने ये अपने पिछले पॉडकास्ट में भी कहा था, ठगों की एक खूबी होती है कि उनको एक से ज़्यादा भाषाएं आती हैं, वो अपना भेष बदलना जानते हैं और ठग जो है उनके अंदर एक से ज़्यादा कलाएं होती हैं। वो अच्छे डांसर हो सकते हैं, वो अच्छे एक्टर हो सकते हैं, वो अच्छे वाद्य यंत्र बजाने वाले हो सकते हैं, वो अच्छे कुक हो सकते हैं, वो अच्छे टेलर हो सकते हैं, वो अच्छे मोची हो सकते हैं। उनके अंदर तमाम तरीके की कलाएं हो सकती हैं, वो नाई हो सकते हैं। तो एक जो ठग होता है वो एक से ज़्यादा काम कर सकता है और ये धीरे धीरे करके वो लोगों को अपने भरोसे में लेता है। तो जो ये विदेशी आते थे उनको ये अपने भरोसे में इसने किसी तरह लिया होगा। बहुत ज़्यादा डिटेल में आ, मीडिया की जो कॉपीज़ हैं उसमें नहीं बताया गया है, मगर हाँ ये ज़रूर बताया गया है कि विदेशियों को अपने भरोसे में लिया, भरोसे में लेने के बाद उसने आ, लाल किले को बेच दिया। लाल किले को आ, लिखा है इसमें कि दो बार आ, लाल किले को बेचा, तीन बार इसने ताजमहल को बेचा और एक बार इसने बेच दिया संसद भवन को और एक बार बेच दिया राष्ट्रपति भवन को। और जब इस तरह की चीज़ें बेची जाती हैं तो जो ठगी होती है, आप सोचिए उसके लिए कागज़ बने होंगे, स्टाम्प पेपर लगे होंगे, उस पर साइन हुए होंगे, उस पर मोहर लगी होगी, तो ये जो जितनी तमाम चीज़ें थी वो की गई होंगी।
कुछ हुआ हो भारत सरकार के, हाँ बिल्कुल
और जो ठगी होती है वो पुख्ता दिखाने के लिए देखिए उसने मोहर बनवाई होगी, उसने स्टाम्प पेपर लगाए होंगे, उसने वो जाली साइन किए गए होंगे, एक से ज़्यादा लोगों को इस पूरे गेम में शामिल किया गया होगा और किसी सरकारी हो सकता है बिल्डिंग में ये उनसे मिला हो।
शामिल किया गया होगा।
तो एक पूरा सिनेरियो ये लोग जो है चलाते हैं। ठग अकेला ऑपरेट करे ऐसा बहुत कठिन होता है। ठगों के साथ लोग होते हैं, स्टाफ होता है। जैसे हम ठग बहराम की कहानी में भी हमने बताया था कि उसके पास 200 लोगों का स्टाफ था, उसके साथ 200 उसके कर्मचारी थे, उसके साथ 200 ठग मिले हुए थे, वो सारे मिल के काम किया करते थे। उसी तरह मुझे बिल्कुल भी नहीं लगता कि नटवरलाल अकेला ऑपरेट करता था या इतनी बड़ी बड़ी जो उसने काम किए वो अकेले कर डाले। इसमें तमाम लोग उसके साथ शामिल रहे होंगे। मृत्युंजय, हाँ।
अच्छा अच्छा सर, एक सवाल पीछे छूट गया। पढ़ाई को लेके उसे पैसे चाहिए थे बैचलर्स करने के लिए, साढ़े चार लाख रुपए उसने ठग लिए। उसके बाद क्या उसने आगे की पढ़ाई की या वहीं पे छोड़ दी?
देखिए जो रिपोर्ट्स हैं वो ये बताती हैं कि बैचलर उसने किया और वो वकील बना।
हम्म।
तो तमाम जो अभी रिपोर्ट्स हम पढ़ रहे थे उसमें यही था कि वो वकील बन गया था और वकील बनने के बाद उसने वकालत छोड़ दी और वकालत छोड़ने के बाद उसने ठगी को अपना पेशा बना लिया। ऐसा कहते हैं मृत्युंजय कि वो वैश्याओं तक को नहीं बख्शता था, उन तक को ठग लेता था। वो वैश्याओं के पास रोज़ाना जाता था और रोज़ाना जाके उनको शराब पिलाता था और शराब में कोई दवाई, कोई नशे की चीज़ ऐसी मिला के रखता था जिसको पीने के बाद वो लोग बेहोश हो जाती थीं और उनका जेवर, उनका पैसा वो लेके फरार हो जाता था।
सब लूट लेता था।
तो आप सोचिए कि एक ऐसा शख्स की आज हम बात कर रहे हैं कि जिसने तमाम ठगी को अंजाम दिया, उसने वैश्याओं को नहीं छोड़ा, उसने लाल किले, ताजमहल जैसी इमारतों को नहीं छोड़ा,
मतलब देखा जाए कि टो टू टॉप।
हाँ, उसने किसी को नहीं बख्शा। एक किस्सा बड़ा मशहूर है जिसके जिसकी वजह से पूरा देश उसे जान गया और ये किस्सा 1980 के आसपास का किस्सा है और ये किस्सा है राजीव गांधी से जुड़ा हुआ। और ऐसा कहते हैं, अब कितना सच है कितना झूठ पता नहीं, पर रिपोर्ट्स में यही दर्ज है। अब आप सुने, ये किस्सा बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग किस्सा है। किस्सा कुछ इस तरीके से है कि एक मर्तबा कनॉट प्लेस पे एक घड़ी की बहुत जानी पहचानी दुकान, बड़ी दुकान, वहाँ पे एक शख्स पहुँचता है, थोड़ा बुज़ुर्ग होता है और वो पहुँचने के बाद कहता है कि मैं एनडी तिवारी के लिए काम करता हूँ। वित्त मंत्री उन दिनों एनडी तिवारी थे, Narayan Dutt Tiwari थे, और कहता है मेरा नाम है डीएन तिवारी।
ND Tiwari. अच्छा, D N Tiwari.
ND Tiwari, DN Tiwari, हाँ। और वहाँ पहुँचने के बाद और ये अपना नाम डीएन तिवारी बताता है और कहता है कि हमारे प्रधानमंत्री हैं राजीव गांधी, उनका ना आजकल थोड़ा वक्त ख़राब चल रहा है, उन्होंने एक मीटिंग बुलाई है, मीटिंग में तिरानवे लोग शामिल होंगे और वो चाहते हैं कि तिरानवे नई घड़ी उन लोगों को गिफ्ट करें, तो आप मुझे ये घड़ी दे दीजिए आप, और जो है मैं आपको इसका पेमेंट कर दूंगा और ये जो घड़ी है इससे उनका वक्त ठीक हो जाएगा। अब उसे शक तो होता है, उसे लगा कि यार ऐसा ना हो कहीं ये मेरे को पागल बना रहा हो, कौन है क्या है। आ, तो लेकिन उसे लगा यार मेरी तिरानवे घड़ी बिक रही है और ये कह रहा है पैसे दे दूंगा, अगर पैसे दे देगा तो ठीक है, नहीं पैसे देगा तब का तब देखेंगे। तो उसने बढ़िया महंगी वाली 93 घड़ी, तिरानवे घड़ी उसने एक सूटकेस में रखी और कहा कि ठीक है भाई आप अपने एक स्टाफ को मेरे साथ भेज दीजिए, मैं इसका पेमेंट करवा देता हूँ। अगले दिन, दो दिन के बाद अगले दिन अगले दिन। तो उसके बाद वो दुकानदार को आ, के एक स्टाफ को लेके अपने साथ चला गया और वो पहुंचता है नॉर्थ ब्लॉक। तो दिल्ली में जो लोग रहते हैं उन्हें पता है कि नॉर्थ ब्लॉक जो है एक बहुत ही ज़्यादा सरकारी वहाँ पर ऑफिसेज हैं और वहाँ वो पहुँचता है और कहता है कि मैं आपको बत्तीस हज़ार आठ सौ उनतीस रुपये का एक ड्राफ्ट देता हूँ, बैंक ड्राफ्ट
हम्म तिरानवे घड़ियों के एवज में।
एवज में जो बन रहा था। तो बत्तीस हज़ार रुपये का उसने ड्राफ्ट दे दिया, बत्तीस हज़ार आठ सौ उनतीस रुपये का उसने ड्राफ्ट दे दिया। और ये दुकानदार ने जब ये ड्राफ्ट जमा किया तो बैंक वालों ने बताया कि ये ड्राफ्ट तो फर्जी है।
हम्म।
अब देखिए, ड्राफ्ट जो है उसको बिल्कुल हार्ड कैश माना जाता है। एक होता है चेक, अगर चेक देता है तो बाउंस होने की गुंजाइश होती है, लेकिन अगर कोई ड्राफ्ट देता है तो फिर शक करने की कोई गुंजाइश ही नहीं बचती। तो उसने ड्राफ्ट दिया, उसे पता था कि अगर मैं चेक दूंगा तो ये मेरे को टोक सकते हैं, शक करेगा, तो उसने फर्जी ड्राफ्ट बनाया और ड्राफ्ट पे साइन होते हैं बैंक वालों के, मोहर होती है वगैरह वगैरह।
शक करेगा। ड्राफ्ट दे दिया। हम्म हम्म। सारी फॉर्मेलिटीज होती हैं।
हाँ, तो उसने इतनी बारीकी के साथ इतना बेहतर क्वालिटी का वो ड्राफ्ट प्रिंट किया कि उनको वो शक ही नहीं हुआ कि ये ड्राफ्ट नकली है। और उन्होंने वो ड्राफ्ट जब जमा किया तब बैंक वालों ने बताया कि भाई तुम्हारे साथ तो ठगी हो गई, ये ड्राफ्ट तो नकली है।
ये तो नकली है। हम्म। नकली है।
इसके बाद आ, ऐसे बहुत सारे किस्से आए। कभी वीपी सिंह के नाम पर उसने ठगी कभी की, कभी यूपी के सीएम के नाम पर उसने ठगी की। मतलब आप जब गूगल करेंगे इसके बारे में, इस शख्स के बारे में, तो ये लिखा हुआ है कि ऐसा लगता है, एक पुलिस वाले ने कहा, ऐसा लगता है कि ये व्यक्ति राष्ट्रीय एकता में भरोसा करता था, क्योंकि इसने कोई ऐसा शहर नहीं भारत का जहां इसने ठगी न की हो।
कैसे?
तो <laughs> हाँ, तो ये देखा जाए एक उपलब्धि के रूप में वो लेता था और वो ये मानता था कि मैं कुछ गलत नहीं कर रहा हूँ, हुनर है।
ऐसा कोई सगा नहीं जिसको इसने ठगा नहीं। हम्म हुनर है।
और ठगों की जो परंपरा जिसके बारे में हमने बताया था बहराम वाला पॉडकास्ट में हमारे, उस परंपरा को इसने आगे बढ़ाया। और मैं कहूँगा कि ये आखिरी सफल ठग था। ठगी अब भी होती है, साइबर ठगी होती है और भी तमाम तरीके से ठगी होती है, ठगी के रूप बदल गए, लेकिन ठगी तो आज भी होती है।
उसूलों वाली ठगी।
आ, नहीं, उसूलों वाली ठगी कैसे हुई? आ, ठगी होती है,
मतलब उस ठग के तो अपने उसूल रहे होंगे ना सर।
हाँ, मतलब उसूल क्या, देखिए उसूल जैसी कोई चीज़ नहीं होती जब आप क्राइम कर रहे होते हो।
क्राइम कर रहे हैं तो।
तो आ, अब ठगी जो हो रही है वो बिल्कुल अलग ठगी है, लेकिन ये जो ठगी है ये वो ठगी है जिसके किस्से बन गए।
हम्म।
आज आप और हम इतने सालों के बाद भी इस केस को डिस्कस कर रहे हैं, वो इसलिए क्योंकि इसने उन कारनामों को अंजाम दिया जिसके बारे में कभी किसी ने सोचा ही ना था।
एक सवाल सर और। आठ बार ये आठ राज्यों में चोरी की जैसा आपने बताया सौ से ज़्यादा मामले दर्ज थे आठ बार जेल गया। इन सब की क्या मामले थे? जेल जाता था फरार कैसे होता था जेल से?
देखिए, ये हर बार अलग अलग बहाना बना के जेल से निकल जाता था।
ऐसा कहते हैं कि कभी भी जब ये जेल में जाता था तो जेल के लोगों से बातचीत करता था, उन्हें अपना खास बना लेता था और जब ये अपना खास बना लेता था तब धीरे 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 उनका भरोसा जीत लेता था और फिर ये उनका उनसे ड्रेस लेके उनकी तब निकल जाता था, कभी सब इंस्पेक्टर बन के निकल जाता था, कभी कुछ कभी कुछ, मगर
मतलब वहां अगर पैसों की ठगी नहीं कर पा रहा था तो इस चीज की ठगी कर रहा था
हाँ बिल्कुल। आ, तो कुल मिला के कोई जेल इसको रोक नहीं पाई और हमेशा ये वहाँ से निकल गया। देखिए, एक इसका किस्सा और बहुत मशहूर है, वो किस्सा मैं आपको बताता हूँ, इसके गांव का किस्सा है। ऐसा कहते हैं कि एक बार इसने बहुत जब पैसा जमा कर लिया तो ये लौटा अपने गांव। कौन सा गांव? बिहार में सीवान बंगरा। तो जब ये वहाँ पहुँचा तब इसने अपने गांव वालों को कहा कि ठीक है भाई, मैं आज दावत देने के लिए आया हूँ। ये तीन चार गाड़ियाँ लेके गया वहाँ, बहुत अच्छे से शान शौकत के साथ गया और इसने कहा कि मैं आप लोगों को पार्टी करता हूँ। और इसने बहुत बढ़िया वहाँ पे व्यवस्थाएं करवाई, हलवाई बुलवाए, अपना मिठाइयाँ बनी, पूड़ियाँ बनी, सब्जियाँ बनी और सारे गांव के लोगों को बुलाया, दावत दी, तमाम गांव के लोगों ने जी भर के कमा के लाया है।
कि भाई गांव लड़का आया है, कमा के लाया है,
और हर गांव वाले को इसने सौ सौ रुपये दिए। तो सौ सौ रुपये मतलब आज की तारीख में आप देखें तो एक ठीक ठाक रकम बनेगी, उस वक्त भी बहुत बड़ा अमाउंट सौ रुपया होता था। सारे लोगों को सौ सौ रुपया दिया। तो अब गांव वाले जो है, रिपोर्ट्स के मुताबिक गांव वाले कभी भी ये नहीं मानते थे कि उसने कुछ गलत किया। गांव वाले हमेशा ये कहते थे कि हमारा लड़का बड़ा बढ़िया है, वो तो मतलब अमीरों को ठगता है, उसने कभी किसी गरीब को नहीं ठगा, कभी रेल के डब्बे में उसने किसी गरीब को नहीं ठगा, कभी बस में बैठ के उसने किसी गरीब को नहीं ठगा, कभी किसी आप पूछ लीजिए मजलूम से कि उसने ठगा हो। उसने हमेशा उस व्यक्ति को ठगा जो ठगने के योग्य था, यानी कि जिसके पास पैसा था।
पैसा था
और पैसे का उसने क्या किया, उसने अपने पास तो वो पैसा रख नहीं लिया, उसने वो पैसा हम जैसे लोगों को बांट दिया। तो उसकी जो छवि थी बहुत रॉबिन हुड वाली छवि थी, उसने बना रखी थी अपने गांव में। उसको कभी ये नहीं माना गया कि
कि ये ठग है या ये गलत है।
हाँ
मतलब ये था कि अगर गलत कर रहा था तो लाके किसी की मदद कर रहा था।
बिल्कुल बिल्कुल। तो आठ राज्यों में सौ से ज़्यादा मामले इसके खिलाफ दर्ज थे। आठ बार वो पुलिस वालों को चकमा दे के फरार हो गया। नवीं बार इसको गिरफ्तार कर लिया गया और जब गिरफ्तार कर लिया गया तो इसको अलग अलग अदालतों से अलग अलग तरह की सज़ाएं हुई।
कहीं पाँच साल की सज़ा हुई, कहीं सत्रह साल की सज़ा हुई, कहीं उन्नीस साल की सज़ा हुई और कहीं कहीं जुर्माने भी लगे।
तमाम मामलों को लेकर अलग अलग धाराओं में।
हाँ तो भाई इतनी बड़ी बड़ी ठगी की घटनाओं को अंजाम दिया था, सेठ लोगों को ठगा था तो उन लोगों ने केस दर्ज करा रखे थे। तो जब ये पकड़ा गया तो अलग अलग जगहों से इसको इतनी इतनी सज़ाएं दी गई। अब अपने जीवन ऐसा रिपोर्ट में लिखा है कि 20 साल इसके जेल में बीते।
हम्म।
भाई नौ बार पकड़ा गया तो मतलब एक औसत आप लगाओ तो दो साल, सवा दो साल ये जेल में रहा एक बार में।
जेल में रहा।
और आ, ऐसा कहते हैं कि 25 जुलाई 2009 इसकी मौत हुई, लेकिन ऐसा लगता नहीं है।
हाँ सर, अभी इसी सवाल पे आ रहे हैं।
एक दूसरी इसके लिए जो रिपोर्ट है वो ये रिपोर्ट है कि उन्नीस सौ छियानवे में इसकी मौत हो गई थी।
अच्छा।
इसकी मौत को लेके देखिए दो बहुत ही अलग-अलग बातें हैं। एक बात तो ये कि एक वकील जो इनके थे उन्होंने कहा कि 2009 में इनकी मौत हुई, लेकिन एक और किस्सा है, वो किस्सा ये है कि जब इनको आखिरी बार देखा गया 24 जून उन्नीस सौ छियानवे, तब ये काफ़ी बुज़ुर्ग हो गए थे, इनकी उम्र करीब 80 साल के पार हो गई थी।
1912 का जन्म तो।
हाँ, और 80 साल के इनकी उम्र पार हो गई थी और इनको कानपुर जेल से दिल्ली ले जाना था इलाज के लिए, एम्स में दिल्ली में इनका इलाज होना था। और अदालत के आदेश पे तीन पुलिस वाले इनको ले जा रहे थे और इससे तीन दो तीन हफ्ते पहले से ये व्हील चेयर पर बैठा हुआ था, ये उठ बैठ नहीं पाता था और इसकी तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब थी कि लोगों को लगता था अब क्या ही भागेगा, अब अब मतलब अस्सी साल से ज़्यादा की उम्र हो गई है, हिल डुल पा नहीं रहा है, अब क्या भागेगा।
अच्छा, अब यहाँ पे भी ट्विस्ट है।
तो हाँ, तो लेकिन जब ये उसको ले जा रहे थे तो ये एक रेलवे स्टेशन पर उतरे और रेलवे स्टेशन पर उतरने के बाद एक बेंच पे नटवरलाल को बैठाया और दो पुलिस वाले कुछ खाने पीने के लिए चले गए। अब तीसरा पुलिस वाला जो है उसने ये कहा, नटवरलाल ने कहा कि भाई मेरा चाय पीने का मन हो रहा है बाबूजी और मेरे को एक चाय पिला दो।
चाय पिला दीजिए।
और वो पुलिस वाला उसे बेंच पर लेटाया। अब उसने कहा अस्सी साल का आदमी है, कहाँ भागेगा, ये रहा चाय वाला, मैं मेरी नज़र इसके ऊपर है। अब जितनी देर में वो चाय लेने के लिए गया, नटवरलाल वहां से गायब।
नटवरलाल फरार।
उसके बाद कभी किसी ने नटवरलाल को नहीं देखा, ना कोई कहानी सामने आई, ना कभी नटवरलाल पकड़ा गया, ना कभी नटवरलाल के बारे में किसी ने सुना। उस दिन के बाद नटवरलाल का चैप्टर हमेशा के लिए क्लोज हो गया। नटवरलाल कहाँ गया, क्यों गया, कभी वो वापस आया नहीं आया, कोई नहीं जानता। उस दिन नटवरलाल पूरी तरीके से गायब हो गया। मैं कहूँ कि उसने, हाँ, एक बारगी तो उसने मौत को भी ठग लिया, आ, क्योंकि आप उस शख्स की असली मृत्यु की तारीख तक नहीं बता सकते कि वो गया तो गया कहाँ,
तारीख तक नहीं बता सकते, या फिर उसकी मृत्यु हुई तो हुई कब।
कब।
ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। आप लोगों को नटवरलाल की कहानी को लेकर क्या लगता है? एक ऐसा ठग जिसने मौत को भी ठग लिया, जैसा सर ने बताया, एक ऐसा ठग जिसने लाल किला, ताजमहल को तक नहीं छोड़ा, उसे भी बेचने का नाटक करके ठग लिया। एक ऐसा ठग जो दुनिया की नज़र में, कानून की नज़र में ठग था, लेकिन जो उसके गांव वाले थे वो कहते थे उस, उनके लिए मसीहा है। आप लोगों को क्या लगता है नटवरलाल की इस कहानी को सुनने के बाद, जानने के बाद हमें कमेंट करके बताइए और देखते रहिए अमर उजाला की खास पेशकश Apradh Lok.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।